आप लोग का स्वागत है दोस्तों Gulf Idea पे। दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है जो कि कतर से आ रही है। अगर कोई भी शख्स वहाँ पे कतर जाने के लिए सोच रहे हैं तो दोस्तों उनके लिए एक नया कंडीशन, एक नया नियम आ चुका है। दोस्तों इस वीडियो में आपको सारा डिटेल से बताऊंगा कि कौन कौन कतर जा सकते हैं और इनकी क्या क्या कंडीशन रहेगी। तो दोस्तों ये नया नियम बहुत ही जल्द रूल जो है दोस्तों आज से लागू हो चुका है। आप आप ये मत सोचिए कि दोस्तों ये रूल बाद में लागू होगा, ये रूल दोस्तों आज से लागू हो चुका है। अगर ये सारा डिटेल आपको अच्छे से जानना है तो दोस्तों ये वीडियो को अच्छे से सब्सक्राइब कर दे, शेयर कर दे, ता, ताकि जो लोग भी ये इस इन्फॉर्मेशन को नहीं जान रहे हैं वो भी जान सकें। दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये जो अपडेट आ रही है दोस्तों कतर सरकार की तरफ से आ रही है कि 18 नवंबर से लेकर 21 दिसंबर 2022 तक जो वर्ल्ड कप हो रहा है, जो कि फुटबॉल मैच हो रहा है वर्ल्ड कप का, इसीलिए दोस्तों ये नया नियम लाया गया है। और ये ये जो नया नियम है दोस्तों, अगर कोई भी कतर जा, जाना चाह रहे तो कौन कौन कतर जा सकते हैं और उनके पास क्या क्या होना चाहिए डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों ये ये जो नियम रूल है नवंबर के महीने से ये नियम लागू हो जाएगा। और इस इसमें सिर्फ दोस्तों तीन कैटेगरी के लोग ही कतर जा सकते हैं, चाहे वो कोई भी शख्स हो, काम करने के लिए हो, चाहे वो विजिट वीज़ा वाले हो, कोई भी शख्स हो दोस्तों, इसकी अलग अलग कैटेगरी मतलब तीन कैटेगरी के लोग सिर्फ कतर जा सकते हैं। पहला कैटेगरी दोस्तों, अगर कोई भी वहाँ पे कतर सिटीजन है और वो कतर के बाहर आ चुके हैं और वो कतर जाना चाह रहे हैं तो वो लोग जा सकते हैं कतर, जो कि दोस्तों कतरी लोग वहाँ पे जा सकते हैं। मतलब दोस्तों सिर्फ कतर के लोग ही जा सकते हैं। और दूसरा वो लोग हैं जो कि जिन, जिनके पास दोस्तों कतर का इकामा होना जरूरी है, मतलब दोस्तों कतर का रेसिडेंट। अगर उनके पास कतर का रेसिडेंट है तो वो कतर जा सकते हैं। मतलब दोस्तों पहला हो गया कि कतर का सिटीजन लोग, और दूसरा हो गया दोस्तों जो कि कतर के कतर का अगर आपके पास इकामा है तो वो लोग जा सकते हैं। और तीसरा वो लोग जिन जिनके पास कतर का हैया कार्ड है। मतलब दोस्तों हैया कार्ड के लिए अलग अलग कंडीशन लाई गई है, वो सारा डिटेल में दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा। मतलब दोस्तों तीन कंडीशन है। पहला कंडीशन है कतर सिटीजन के लिए, दूसरा है जिनके पास कतर का इकामा है या फिर कतर का रेसिडेंट है, और ती, तीसरा दोस्तों कतर का हैया कार्ड है। मतलब दोस्तों ये जो सारी तीन कंडीशन, जो तीन कैटेगरी के लोग हैं, ये दोस्तों तब तक लागू रहेगा जब तक वहां पे वर्ल्ड कप खत्म नहीं हो जाता। मतलब दोस्तों 18 नवंबर से लेकर 21 दिसंबर 2022 तक ये नया रूल वहां पे लागू रहेगा। और आप लोगों को चिंता करने की बात नहीं है, अगर आपके पास तीन कैटेगरी में कोई भी आप कैटेगरी में आते हैं तो आप कतर नवंबर से न, नवंबर से लेकर दिसंबर तक महीने तक आप कतर आना जाना कर सकते हैं। दोस्तों ये रहा आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट, और ये दोस्तों इंपॉर्टेंट अपडेट अपडेट को अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दे ताकि ये लोग भी इस इंपॉर्टेंट अपडेट को जान सकें। दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।